Hello students, welcome to pvrstudy। कुछ किए बिना यूं ही जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आप लोगों के मैंने कमेंट देखा, बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर परिमेय_संख्या के बीच का परिमेय_संख्या बताइए। बहुत से बच्चों ने मुझे कमेंट भेजे हैं, क्वेश्चन अपने भेजे हैं। आज मैं उन सबको करने वाला हूं आपके सामने, ध्यान से देखिए। इस क्वेश्चन को कमेंट किया था रोहन सिंह ने और मोहित अग्रहरी, वीना प्रजापति, शिवानी यादव, मुकेश और तमाम छात्रों ने ये क्वेश्चन पूछा था कि सर हमारी ये किताब में दिया, आप ये वाला बता दीजिए। बहुत ही ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को, बहुत आसान है, सिंपल है। इसमें कुछ स्टेप आपको याद करने होते हैं, अगर वो याद हो गए तो आप बड़े प्यार से कर ले जाओगे। याद करना नहीं, फिलहाल समझना है, मैथ समझने वाली चीज़ है, इसमें आपको कुछ भी याद करना ही नहीं है। Find five rational number between three upon five and four upon five. Hindi वाला भी देख लो, तीन बटा पाँच व चार बटा पाँच के बीच में पांच परिमेय संख्याएं हमें निकालनी है। तो बच्चों सबसे पहले हम फर्स्ट फ्रैक्शन को लिखते हैं, ये तीन बटा पाँच जैसे था वैसे मैंने लिख दिया। उसके बाद क्या करते हैं प्यारे साथियों, दूसरा वाला फ्रैक्शन भी हम लिख लेते हैं। ये देखो यहाँ पे समझो, चार बटा पाँच ना मैंने लिख लिया। अब हम ये देखते हैं क्या इनके हार बराबर हैं, मतलब कि डेनोमिनेटर इक्वल है या नहीं। तो भाई साहब इसमें पाँच है बाबू, इसमें भी पाँच है, इसका मतलब दोनों के हर बराबर हैं। हमें एक स्टेप अब कम करना पड़ेगा, इतना ज़्यादा प्रक्रिया नहीं करना पड़ेगा। अगर हर बराबर नहीं होते तो हमें एक स्टेप और करना था। अब हमें ये देखना है कि हमें पांच परिमेय_संख्या निकालनी है। आप अंश अंश की तुलना करो, पहले में इसमें देखो अंश तीन है, मतलब न्यूमरेटर, इसमें क्या है, न्यूमरेटर चार है। तो भाई साहब तीन और चार के बीच में कोई संख्या होती है? प्रायः अगर ऐसे देखोगे तो कोई संख्या ना मिलेगी तुम्हें, नहीं तीन और चार के बीच में तो सिंपल में कोई संख्या नहीं होती है। लेकिन दशमलव में करो तो three point one, three point two, three point three, three point four ऐसे नौ संख्याएं होती हैं। लेकिन अगर कोई पूछ ले कि तीन बटा पाँच और चार बटा पाँच के बीच में पच्चीस परिमेय_संख्या लिखो, तो कहोगे यार ये तो होती ही नहीं है। ऐसा नहीं है, किन्हीं भी दो परिमेय_संख्या के बीच में आप अनंत परिमेय_संख्या निकाल सकते हो जिसकी कोई गिनती नहीं है, मतलब आप गिन नहीं सकते इतनी संख्या होंगी। वो कैसे, मैं कुछ तरीके आपको बता रहा हूँ, जैसे आपके बुक वगैरह में एनसीईआरटी दिए उस तरह से। बाकी इसको करने का कई मेथड है, आप समझो। यहाँ से तीन और चार के बीच में कोई गैप नहीं है सामान्य तरह से अगर हम देखें तब, सिंपल तौर पे जो कमज़ोर बच्चे हैं वो भी देखें तो उन्हें लगेगा तीन और चार के बीच में कोई गिनती नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, हम कुछ ऐसा करेंगे कि इनके बीच में गैप हो जाए। जैसे आ, देखो मैं क्या कर रहा हूँ वो देखो। अब मान लो कि मैंने तीन बटा पाँच इसको दो से गुणा किया और दो से भाग किया। अभी आप देखते जाओ बस। तो भाई साहब ये छः हो गए बाबू, ये दस हो गया। यही प्रक्रिया आप इधर भी कर लो, इनमें भी उतना से ही गुणा या उतने से ही भाग करो, तो ये आठ बटे दस हो गए। अब अगर आप यहाँ देखो तो छः और आठ के बीच में कुछ गैप बन रहा है, भाई बन रहा है कि नहीं? छः और आठ के बीच में सात आता है ना, एक संख्या आप लिख सकते हो। हमें कितनी निकाली है? पाँच निकालनी है। अगर हम पाँच से गुणा कर दें इसमें तो ये पंद्रह हो जाएगा या बीस हो जाएगा, और पंद्रह और बीस के बीच में कितनी संख्याएं होंगी? पंद्रह और बीस के बीच में कहोगे पाँच, नहीं बीच में बोल रहा है सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, चार संख्या होंगी ना, चार होंगी ना। तो कुल मिला के कहने का ये मतलब है अगर मैं पाँच से गुणा करूं ऊपर नीचे या दो से करूं या तीन से करूं तब हमें पाँच परिमेय_संख्या नहीं मिल रही है। तो इसमें वही रूल लगेगा कौन सा, कि जितनी भी परिमेय_संख्या आपको फाइंड करनी है उससे एक अधिक से आप गुणा कर दो तब ये हंड्रेड परसेंट है कि वो आ जाएगा। जैसे अगर हमें पाँच परिमेय_संख्याएं निकालनी है तो हम क्या करेंगे, इन दोनों फ्रैक्शन में छः से ऊपर नीचे गुणा करेंगे, ठीक है। कहने का ये मतलब है कि छः से गुणा छः से भाग करेंगे। तो और कुछ लोग कहेंगे कि अभी तक इतना नाटक काहे कर रहे थे जब छः से ही करना था। तो साथियों कुछ ऐसे भी क्वेश्चन होते हैं जिनमें आपको भले पाँच परिमेय_संख्या निकालनी है लेकिन आपको छः से गुणा करने की ज़रूरत नहीं होती है, दो से या तीन से करने पर ही निकल जाता है। जैसे डिस्क्रिप्शन में देखो लिंक है कुछ वीडियोज की, आप उन्हें चेक कर लेना, उसमें ऐसा ही था ना, तो ज़रूरी नहीं उसको करना, बड़ा करना। तो इस तरह से आपका ये हो जाएगा तीन छंग अट्ठारह और ये पाँच छंग तीस। साथियों इधर भी ऐसे ही करोगे बाबू छः से, तो ये आपका हो जाएगा छः चौक चौबीस और ये पाँच छंग तीस। यहाँ पर आपको जो नए फ्रैक्शन मिल रहे हैं वो चौबीस बटा तीस मिल रहा है और अठारह बटा तीस मिल रहा है। अब हमें इनके बीच में पांच परिमेय_संख्याएं निकालनी है। अब तो हम बड़े ही प्यार से कर लेंगे, बोलो कर लेंगे कि नहीं। अब आप लिखो अतः अठारह बटा, चलो इनको लाइन में सेटअप कर लेते हैं, आप लोग इसे दोबारा लिख लेना कॉपी में अगर लिखना चाहते हो तो, आ, नहीं तो ऐसे ही कर लो। अठारह बटा तीस इधर साइड में वो लिख दो, कौन सा भाई जिनके बीच में निकालना है, ये नया वाला आया नहीं, चौबीस बटा तीस, इनके बीच में हमें क्या करना है, पांच परिमेय_संख्या निकालनी है। तो लिख लो, ये लो उन्नीस बटा बीस, बीस बटा बीस, इक्कीस बटा बीस और ये बाईस बटा बीस, पाँच हो जाएगी तो बता देना। देखो पाँच हो गई ना, तो ये हो गई आपकी पांच परिमेय_संख्याएं किसके बीच में, तीन बटा पाँच व चार बटा पाँच के बीच में। नीचे लिख लेना, अतः तीन बटा पाँच व चार बटा पाँच के बीच पांच परिमेय_संख्याएं उन्नीस बटा बीस, बीस बटा बीस, इक्कीस बटा बीस इस तरह से होती हैं। अभी रुको, जाना नहीं, इसके बारे में अभी कुछ और भी टिप आपको बताएंगे, इंपॉर्टेंट है जो ध्यान से सुनना, बिल्कुल क्लास छोड़ के नहीं जाना। प्यारे बच्चों अगर आप इस तरह से और भी फ्री क्लास चाहते हो तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लो, उसके बाद आगे आपको बताते हैं, ठीक है, और क्लास को लाइक भी करना। इसमें देखिए साथियों आ, क्या समझना है वो है, आप देखोगे तो कुछ बच्चों का आंसर नहीं मैच खाता उनकी किताब से। ऐसा क्यों होता है जानते हो? इसका ये मतलब नहीं कि आपका जो तरीका है वो गलत है या क्वेश्चन गलत है। अगर आपने कहीं अच्छी जगह से पढ़ा है, आ, कोई सही टीचर आपको पढ़ाया है, तो आपका क्वेश्चन जो है अगर वो सही है तब भी आंसर नहीं मिलता है। किसमें? परिमेय_संख्या में। बाकी लगभग सब में मिलेगा, लेकिन इस तरह के क्वेश्चन में नहीं मिलता है। उसका रीजन क्या है जरा थोड़ा सा समझ लो, उसके बाद जाना, ठीक है। और हाँ, एक बात आप कमेंट करके सभी बच्चे बताओ, अगर समझ में आया तो यस, नहीं समझ में आया तो नो। कमेंट करो, इसको हम फिर से बताएंगे अगर ना आया तो, ठीक है। जिनको समझ में आया यस, जिनको ना आया वो नो लिख के कमेंट करेंगे अभी तुरंत जल्दी से। अब देखो समझो मतलब की बात, जैसे आ, मैंने कहा उत्तर क्यों नहीं मैच खाता है। आ, जैसे हम आपसे पूछें कि बच्चा ये बताओ चार और दस के बीच में कोई दो संख्या बताओ, चार और दस के बीच में कोई दो संख्या बताओ, तो आपने कह दिया कि गुरुजी इसके बीच में पाँच होता है और छः होता है, ठीक है। आपका एक फ्रेंड है वो कह रहा नहीं हम नहीं मानते, सात और आठ होता है, हाँ। और कोनो एक नया गधा और आ गया, वो कह रहा नहीं हम इसको भी नहीं मानते हैं, हम कह रहे हैं कि इसके बीच में नौ और आ, ये मान लो छः और नौ होता है। तो ये बताओ इसमें किसका सही है किसका गलत है, बोलो जल्दी सभी बोलो, सभी का सही है या किसी का गलत भी है? बच्चों छः और दस के बीच में ये सारी संख्याएं हैं, ये सबका सही है, बोलो है कि नहीं? ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। तो उसी तरह से जो दो परिमेय संख्याएं होती हैं उनके बीच में अनंत परिमेय_संख्या निकाली जा सकती है, अनंत, इनफाइनाइट, इनकी कोई लिमिट नहीं है। तो इस वजह से अगर आप अलग मेथड लगाओगे तो कुछ और मिलेंगे, कोई अलग तरीके करेगा कुछ और मिलेंगे। तो इस तरह से आपका ये क्वेश्चन पूरा हो गया। आप कौन सा क्वेश्चन पूछना चाहते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम उसे जरूर बताएंगे। लेकिन नंबर पे क्वेश्चन नहीं भेजना व्हाट्सएप पे, वहाँ पे हल नहीं होता है। हाँ, अगर आप कोई भी कोर्स लेना चाहते हैं हमारे यहाँ, जैसे क्लास फाइव से लेकर के class 10 तक का मैथमेटिक्स का कंप्लीट कोर्स घर बैठे पढ़ना चाहते हैं इस तरह से मस्त तरीके से, तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कोई भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, SSC bank, railway TET, CTET, super TET या फिर कुछ भी कर रहे हैं, अगर आपको मैथ नहीं आती है, आप मैथ सीखना चाहते हैं मात्र तीस दिन में, तब आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। नीचे स्क्रीन पे जो नंबर चल रहे हैं उस पर हम आपको पूरी गारंटी के साथ मैथ सिखाएंगे अच्छे से, ठीक है। अगर कोई सवाल पूछना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। हम अगले आपके कमेंट लेकर के फिर एक वीडियो बनाएंगे, एक लाइव आएंगे, उसमें आपके सवाल करवाए जाएंगे, ठीक है। तो व्हाट्सएप पे सवाल नहीं करवाए जाते बाबू, कमेंट बॉक्स में कमेंट करोगे बताया जाएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद। और हाँ, चलते चलते ध्यान रहे, चैनल सब्सक्राइब जरूर करना।